Hello everyone, uppcl Assistant Accountant exam date को लेकर दोस्तों मैं इस वीडियो में बात करूंगा कि आखिर इसकी परीक्षा की डेट कब है और लोगों ने जो माना था क्या उसी डेट पर परीक्षा होगी या फिर इसकी डेट बदल सकती है। तो दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम पंकज, आप देख रहे हैं Pankaj Edutech. चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना लेटेस्ट अपडेट के लिए। दोस्तों आपको पता है कि uppcl Assistant Accountant की जो है एक सौ छियासी करीब वैकेंसी आई हुई थी और लोगों ने दोस्तों यहाँ पर काफ़ी लोगों ने अप्लाई भी किया है फॉर्म और दोस्तों प्रिपरेशन भी आप कर रहे हैं। तो यहाँ पर लगातार अभ्यर्थी कमेंट्स कर रहे थे और लगातार वीडियो सर्च कर रहे थे कि यहाँ पर सर uppcl Assistant Accountant की परीक्षा कब होगी। तो दोस्तों यहाँ पर परीक्षा डेट को लेकर मैं यहाँ पर अपडेट लेके आया हूँ, जो कि दोस्तों ऑफिशियल नहीं है, एक एक्सपेक्टेड है जो मैंने माना है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर जो पिछले वीडियो मैंने बताया था इसकी ऑफिशियल वेबसाइट दोस्तों U P energy dot in, ठीक है दोस्तों, आप विजिट करेंगे तो वहाँ पर जैसे पहुँचेंगे दोस्तों वहाँ पर सारी अपडेट्स आपको मिल जाती हैं, जैसे कि uppcl tg2, assistant accountant, JE, जितनी वैकेंसीज होती हैं, जितने भी रिजल्ट होते हैं, एडमिट कार्ड होते हैं, सब कुछ वहाँ पे आपको अपडेट मिल जाते हैं। दोस्तों यहाँ पे परीक्षा आई है दोस्तों, जो इसका सिलेबस है, मैं एग्ज़ाम डेट की बात करूँगा, ठीक है, मैं एग्ज़ाम डेट आपको बताऊंगा कि कब तक आप परीक्षा हो सकती है। लेकिन दोस्तों यहाँ भी सिलेबस जो है थोड़ा सा डिफिकल्ट लग रहा था और एक बात ये भी है कि वैकेंसी कम है तो यहाँ पर फाइट भी बहुत कम, मतलब नंबर ऑफ the candidate भी बहुत कम है। तो ऐसे में आप प्रिपरेशन करते रहिए, बिल्कुल भी नेगेटिव थिंकिंग माइंड मत सोचिए कि वैकेंसी कम है तो तैयारी नहीं करनी है या फिर करनी है तो नहीं हो पाएगा। आप दोस्तों अगर आप अच्छे से प्रिपरेशन करेंगे तो हंड्रेड परसेंट आपकी एक सीट इसमें रखी हुई है। देखिए, the candidate will have to appear the for two hundred marks, दो सौ नंबर की परीक्षा होगी आपकी। The board may conduct the last ten multiple shift of the exam date. Due to this the board will be issue the score normalise process. तो दोस्तों आपका परीक्षा के बाद जो है नॉर्मलाइजेशन भी किया जा सकता है। The written examination will be have two parts. आपकी परीक्षा जो है दोस्तों दो पार्ट्स में होने हैं। The first part will have fifteen question, जो पहला पर होगा उसमें दोस्तों पचास क्वेश्चन आएंगे, जिसमें जिसमें from the O level computer course, O level computer course से पचास क्वेश्चन आएंगे। और जो सेकेंड पार्ट दोस्तों वो डेढ़ सौ नंबर का होगा, वो जो है इसमें करीब जनरल इंग्लिश, हिंदी, अर्थमेटिक और accountancy, auditing and income tax से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। All question of the test will multiple choice type. सभी क्वेश्चन जो होंगे दोस्तों ऑप्शनल होंगे, विकल्पीय होंगे। For each correct answer candidate will get one marks. आप एक सही करोगे दोस्तों वहाँ पर आपको वन मार्क्स मिलेंगे। देखिए ओ लेवल पार्ट फर्स्ट में फिफ्टी नंबर के हैं और पार्ट टू में दोस्तों यहाँ पर general Hindi, arithmetic, accountancy, auditing and income tax है।
तो दोस्तों इस तरह से है step to download the F U P assistant accountant admit card. अब दोस्तों बात करते हैं यहाँ पर कि आपकी जो है परीक्षा की डेट कब है, परीक्षा कब होने के चांसेस है। देखो भाई, देखो यहाँ पर लोग अनुमान यही लगा रहे थे कि इसकी परीक्षा जो है दिसंबर तक हो सकती है और जनवरी के सेकंड या फर्स्ट वीक तक होने के चांसेस थे। लेकिन दोस्तों यहाँ तक जो मैंने पता किया है कि जनवरी में परीक्षा होना बहुत ही मुश्किल है। परीक्षा दोस्तों यहाँ पर जो एक्सपेक्टेड है ये फरवरी के फर्स्ट वीक तक है, मतलब कि दस तारीख के अंदर फरवरी में परीक्षा होने के चांसेस हैं। लेकिन यहाँ पर दोस्तों जो जिस हिसाब से कोविड के केस बढ़ रहे हैं, तो कोविड के केस चलते दोस्तों यहाँ पर आप मान सकते हैं कि अगर ये केस बढ़ गए अधिकतर तो यहाँ पर लॉकडाउन भी लगने के चांसेस हैं, आंशिक लॉकडाउन, जिसमें परीक्षा प्रभावित हो सकती है, परीक्षा की डेट आगे बढ़ सकती है, आगे नहीं बढ़ेगी भाई, पोस्टपोन हो जाएगी, बस ये जान लीजिए अनंत काल के लिए, छः महीने आठ महीने के लिए, अगर ये लगातार जो है ये आ, लगातार ये कोविड केस चलता रहा तो। तो ये डिपेंड करता है यहाँ पर सिचुएशन पर। अभी शक्ति भवन पे जो यहाँ पर लोग बैठे हैं उनके कहने से कुछ होने वाला नहीं है, डिपेंड करता है सिचुएशन। अभी आपको पता ही है कि सी टेट की परीक्षा स्टार्ट हो चुकी है और चल रही है, ठीक है। दोस्तों आज है छब्बीस तारीख और अट्ठाईस से स्टार्ट है परीक्षा सी टेट की। तो बस आप लोग इंतज़ार कीजिए, आपकी परीक्षा दोस्तों मैंने बताया फरवरी के फर्स्ट वीक तक एक से लेकर दस के बीच में परीक्षा आपकी होने के चांसेस हैं। बाकी ये डिपेंड करता है कोविड केस के लेकर के। आप लोग तैयारी करते रहें, best of luck for examination. आप एडमिट कार्ड डाउनलोड करेंगे, इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर जाएंगे यूपी एनर्जी टीन पर, और दोस्तों वहाँ पर जाने के बाद आपको सारी इन्फॉर्मेशन और एडमिट कार्ड वगैरह डाउनलोड कर सकते हैं। कुछ भी इन्फॉर्मेशन होगी आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट से विजिट करें या फिर हमारे चैनल से जुड़ जाएं, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेने। धन्यवाद।